Hello students, good morning all of you and welcome to the Global World Academy. So आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर साइंस का प्रीवियस ईयर पेपर कंप्लीट करने जा रहे हैं, जो कि है एमपी कांस्टेबल का। ठीक है, कांस्टेबल का जो पेपर हुआ था अभी हाल फिलहाल में, वो हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने जा रहे हैं, जिसमें 15 से 16 क्वेश्चन जो है आपके साइंस से पूछे गए हैं। ठीक है, तो वो सारे क्वेश्चन आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे और ये क्लास आपकी रेगुलर रहेगी। सो जितनी भी शिफ्ट यहाँ पर हुई है वो सारे शिफ्ट के प्रीवियस ईयर पेपर के जो क्वेश्चन है वो हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। ओके, सो आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने वाले फर्स्ट फेब 2022 का पेपर। पंद्रह क्वेश्चन आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। ठीक है, और पंद्रह ही क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर डिटेल में देखेंगे कि किस तरीके के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं और उनसे रिलेटेड क्या-क्या डिटेल्स के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। सो फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जनरल साइंस से रिलेटेड है। The vaccination schedule chart can be obtained from what? टीकाकरण अनुसूची चार्ट किससे प्राप्त किया जाता है? अगर मुझे ये जानना है कि जो वैक्सीनेशन होता है उसका टाइम क्या है, तो मुझे ये सारा चार्ट कहाँ पर मिलेगा? अपार्ट फ्रॉम द गूगल हम लोग कहाँ से इस इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं? ड्रग स्टोर से जाकर, क्लिनिक पर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, फार्मेसी पर मिल जाएगी, या फिर कोई भी कन्वीनियंस स्टोर हो सकता है, सुविधा दुकान, जहाँ पर आप ये इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो बेसिकली इन जनरल ये जो इन्फॉर्मेशन मिलती है आपको किसी भी क्लिनिक से मिल सकती है, है ना, जैसे बच्चों का टीकाकरण करवाया जाता है, जो अनिवार्य टीका होते हैं, जो मैंडेटरी होते हैं, जो बच्चों को लगवाना ही होते हैं, है ना, पाँच साल की उम्र तक, तो उसका पूरा शेड्यूल आप जानना चाहते हैं तो आप किसी भी क्लिनिक पर जाकर ले सकते हैं। अच्छा, ये तो जनरल इन्फॉर्मेशन हो गई जो एक हर एक इंसान को पता होना चाहिए। अब कौन-कौन से टीके जो हैं बच्चों को लगते हैं, कभी आपसे ये भी पूछ लिया जाए तो इसके बारे में भी आप जानकारी ज़रूर से रखिएगा। जो मैंडेटरी होते हैं, जो हर एक बच्चे को लगवाना ज़रूरी है, सबसे पहला टीका होता है बीसीजी का टीका, है ना, जो टीबी, टीबी के लिए यहाँ पर लगता है, तपेदिक टीबी के लिए यहाँ पर लगता है। दूसरा हेपेटाइटिस बी का टीका भी यहाँ पर बच्चों को लगता है। ओपीवी यानी पोलियो की ओरल ड्रॉप यहाँ पर दी जाती है, जैसे लाइक दो बूंद जिंदगी के लिए, और आईपीवी पोलियो का इंजेक्शन भी यहाँ पर शुरुआती समय में लगाया जाता है। अगला टीका आता है डीटीपी का टीका, जिसमें डिप्थीरिया आ जाएगा, टिटनेस आ जाएगा और काली खांसी पर्टुसिस जिसको बोला जाता है, तो तीनों का कॉमन टीका यहाँ पर लगता है। ठीक है, उसके बाद आता है हीमोफिलिस इन्फ्लुएंजा बी टीका यहाँ पर लगता है, रोटा वायरस का यहाँ पर लगता है, टाइफाइड का यहाँ पर टीका लगता है। ठीक है, अब एक और और लगता है एम एम आर टीका। ठीक है, इसमें क्या क्या आ जाता है आपका मिसल्स यानी खसरा कंट्रोल हो जाता है, मम्स जो कंठमाला रोग जो गले में होने वाली बीमारी है वो कंट्रोल हो जाती है, और रुबेला जो जर्मन खसरा होता है इसका टीका, तीनों का एक कॉमन इंजेक्शन यहाँ पर लगता है जिसको इन शॉर्ट एम एम आर यहाँ पर बोला जाता है, जिसमें मीसल्स, कंठमाला रोग और जर्मन खसरा जो है ये लगता है, और हेपेटाइटिस है। ठीक है, तो ये सारे टीके मैंडेटरी होते हैं जो बच्चों को लगाए जाते हैं, जिसमें बीसीजी, हेपेटाइटिस, ओपीवी, जिसमें आईपीवी भी आ जाएगा, DTP, haemophilus influenza B, rota virus, typhoid, MMR और हेपेटाइटिस ए, ये सारे इंजेक्शन या सारे टीके यहाँ पर लगाए जाते हैं। इसके बाद अगर आवश्यकता लगती है तो आप अपने हिसाब से वैकल्पिक टीके भी लगवा सकते हैं।
इसमें न्यूकोकल कॉग्नोजेंट वैक्सीन, इसमें मोस्टली ऐसे होते हैं वो जगह के हिसाब से लगते हैं कि किस जगह किस प्रकार की बीमारी है उस प्रकार से वो टीके लगवाए जा सकते हैं। इन्फ्लुएंजा फ्लू का टीका, मेनिजोनल कोकल मेनिजाइटिस का टीका, chicken pox varicella zoster virus की वजह से जो होता है वो टीका, जापानी इंसेफेलाइटिस और हैजा का टीका उन क्षेत्रों में लगवाने की सलाह दी जाती है जहां पर इनका खतरा बहुत ही ज़्यादा होता है, या फिर आप जिस क्षेत्रों में यात्रा पर जाने जाते हैं जाना चाहते हैं उससे पहले ये टीके लगवाना ज़रूरी होते हैं। ठीक है, तो ये कुछ वैकल्पिक टीके यहाँ पर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक सतह तक पहुंचने में कितना समय लगता है? लगभग अप्रोक्सीमेट दस मिनट, पैंतालीस, आठ मिनट या थर्टी मिनट। तो आप सभी को पता है सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट का समय लगता है। अच्छा, ये चीज़ तो हमें पता है आठ मिनट और बीस सेकंड अगर एक्यूरेट वैल्यू हम लोग बोलें तो आठ मिनट और बीस सेकंड का समय लगता है, यानी कि पाँच सौ सेकंड। ठीक है, अगर पूरा सेकंड में मैं इसको कन्वर्ट करूं तो ये पाँच सौ सेकंड कैसे पता चला होगा? हमने वही फॉर्मूला लगाया होगा, speed is equal to distance by time, यानी कि सूर्य से पृथ्वी तक की दूरी कितनी है, है ना, वो डिस्टेंस हमें पता होना चाहिए, और जो प्रकाश किस स्पीड से ट्रैवल कर रहा है वो हमें यहाँ पर पता होना चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ें हमें पता है तो हम लोग यहाँ पर इस वैल्यू को निकाल सकते हैं ना। तो तीन चीज़ें आपकी कवर हो जाएगी। समय कितना लग रहा है आपको पता है, आठ मिनट, लगभग आठ मिनट का समय यहाँ पर लगता है। अब स्पीड कितनी होती है, है ना, सूर्य अगर प्रकाश की मैं चाल देखूँ तो प्रकाश की चाल कितनी होती है, थ्री हंड्रेड होती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग ये फॉर्मूला लगाने वाले हैं, speed is equal to distance by time. प्रकाश की जो चाल होती है थ्री हंड्रेड थाउजेंड किलोमीटर पर सेकेंड होती है। ठीक है, अब डिस्टेंस कितनी है, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है, अगर आप ये देखें तो वन फिफ्टी मिलियन है, तो इसको मैं टेन टू दी पावर सिक्स कर देती हूँ। ठीक है, तो ये किलोमीटर में कन्वर्ट यहाँ पर हो जाएगा। और टाइम हम लोगों को निकालना है, टाइम किस में आएगा, सेकंड में आएगा, क्योंकि हम लोग सारा सेकंड में कंसीडर कर रहे हैं। ठीक है, तो अब ये जो किलोमीटर में है और सेकंड के अंदर है, दोनों यूनिट हम लोगों ने यहाँ पर कंसीडर करी है। ठीक है, तो ये 300 को अपन ऐसा लिख सकते हैं, 300 hundred into ten to the power six. इससे आप किसी भी प्रकार का न्यूमेरिकल क्वेश्चन बना सकते हो। मान लो कहीं पर भी आपको जो है किन्हीं भी दो पिंड के बीच की दूरी यहाँ पर दे रखी है, है ना, दूरी दे रखी है, टाइम दे रखा है और स्पीड निकालना है, तो आप इजीली निकाल सकते हैं। जस्ट एन एग्जांपल, ये चीज़ें नॉन है, ये चीज़ें हमें पता होना चाहिए क्योंकि ये चीज़ें इन जनरल है और बार बार क्वेश्चन में मेंशन नहीं करी जाती है ना, नहीं तो इसको दूरी भी मेंशन करनी थी और डिस्टेंस जो स्पीड है वो भी मेंशन करनी थी। इन जनरल सी बात है कि प्रकाश की जो चाल होती है वो ये रही। ठीक है, और प्रकाश और पृथ्वी, सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो दूरी है one fifteen to ten to the power six kilometre होती है। बस हम लोग इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, three hundred into ten to the power three है, हमने इसको ten to the power three बना लिया, बस हम लोग इसको कट कर लेते हैं।
ठीक है, ten to the power three से ten to the power six, ten to the power three times cut हो जाएगा तो दस की घात तीन आ जाएगी। अब टी इज इक्वल टू कितना बचा हुआ है, one fifty into ten to the power three divide by three hundred. ठीक है, तो अपन इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटा दो लिख सकते हैं, एक बटा दो इंटू दस की पावर तीन। तो टी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, टी हो जाएगा आपका, यहाँ पर ऊपर की साइड लिख रही हूँ, thousand divide by two, thousand divide by two कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड हो जाएगा। तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव हंड्रेड सेकेंड आ गई। ठीक है, कैसे निकाला, इन जनरल सा जो जो भी चीज़ें हमें पता थी कि स्पीड कितनी होती है, three hundred into ten to the power six होती है, डिस्टेंस कितनी है one fifty, three hundred into ten to the power three है ना, क्योंकि ये थ्री हंड्रेड हम लोग मान रहे हैं, और ये one fifty into ten to the power six होती है, ये टाइम हो गया। ठीक है, तो टाइम कितना आ गया, one fifty divide by three hundred into ten to the power three. ठीक है, हमने ये रिवर्स कर लिया है यहाँ पर, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, थाउजेंड डिवाइड बाय दो, एक सौ पचास दूना तीन सौ होते हैं, तो टी की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर, पाँच सौ सेकेंड आ गई। अब 500 सेकेंड को आप क्या करिए, ऑप्शन में सारे मिनट है तो मिनट के अंदर कन्वर्ट कर लेते हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर 60 से भाग भी लगाऊं या फिर ऐसे भी देख लीजिए कि अगर आप करेंगे तो आठ छंग अड़तालीस, यानी अगर मैं देखूँ तो ये 480 सेकेंड तो यहीं पर हो गए। ठीक है, ये 480 सेकेंड होकर मुझे टोटल कितने बनाने हैं, 500 बनाने, मतलब इसमें अगर मैं 20 और जोड़ूं तो ये 500 सेकेंड हो जाएंगे, मतलब ये आपका मिनट है 8 मिनट और ये एक्स्ट्रा में 20 सेकेंड। तो ऑप्शन में हमको केवल मिनट्स दे रखे हैं तो 8 मिनट हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। सो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, 8 मिनट यहाँ पर हो जाएगा। और एक्यूरेट वैल्यू पूछे तो 8 मिनट और 20 सेकेंड यहाँ पर लगते हैं। और ये वैल्यू कैसे आई, इस वैल्यू को पुट करने पर। क्लियर है ये वाली चीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चलते हैं। अमीबा की क्या विशेषता होती है? The amoeba holds the feature of protoplasm का आकारहीन द्रव्यमान, इसमें प्रोटोप्लाज्म का कोई शेप नहीं होता है, वो शेपलेस होता है। ओके, जूते के आकार का होता है, स्काउट से ढका हुआ शरीर इसका रहता है, ये शल्क से ढका हुआ रहता है। तो अमीबा की विशेषता क्या है, ये शेपलेस होता है, इसका कोई फिक्स शेप नहीं होता है, है ना। अब क्यों नहीं होता है ये आप यहाँ पर, क्योंकि इसमें जो पादप है वो अपना जो शेप है वो अपना आकार जो है बदलते रहते हैं, ये किसी भी आकार में यहाँ पर हो सकते हैं। जस्ट लाइक ये फिंगर टाइप आपके स्ट्रक्चर दिख रही होगी उंगलियों के आकार की, तो ये अपना शेप, ये चलते भी इसी से हैं, तो इनका शेप यहाँ पर परिवर्तित होता रहता है। ठीक है, तो इसका डिटेल थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं ताकि अमीबा वाला टॉपिक आपका क्लियर हो जाए, है ना। अमीबा एक प्रकार का प्रोटोजोआ है, इसमें एक कोशिका जीव होता है, एकल कोशिकी मतलब एक कोशिकी जीव इसको यहाँ पर बोला जाता है, जो अपने भोजन को पकड़ने और निगलने के लिए पादप का उपयोग करता है। ये इनको पादप बोला जाता है, एक बार डायग्राम में भी हम लोग देख लेंगे। ये किसी भी प्रकार का शेप यहाँ पर अपना परिवर्तित कर सकता है, है ना। तो ये शेपलेस इसको बोला जाता है। ये अक्सर ताजे पानी की सतह जैसे झील, तालाब, नदियों और अन्य गीले क्षेत्रों में पाया जाता है। ये पहली बार 1755 में एक जर्मन प्रकृतिवादी अगस्त जोहाल रोसेल वॉन रोसेनहॉफ के द्वारा इसको सर्च किया गया था, इसको खोजा गया था। तो आप यहाँ पर रोसेल वॉन रोसेनहॉफ नाम यहाँ पर याद रख सकते हैं, जिसने फर्स्ट टाइम अमीबा की खोज करी थी, ठीक है। कौन है ये? जर्मन के हैं और कब करी थी? 1755 में करी थी, ठीक है। तो अमीबा एक प्रोटोजोआ हो गया, एक कोशिकीय जीव हो गया, भोजन को पकड़ने के लिए पादप का प्रयोग करता है, तो इसका ये शेप यहाँ पर चेंज करता रहता है। ताजे पानी की सतह पर इन सारी जगह पर ये पाया जाएगा और सबसे पहले खोज किसके द्वारा इसकी करी गई थी, ठीक है। ये शेप यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर मेरे पीछे डायग्राम में आपको दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर आप देखिए अमीबा का जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है। चूंकि अमीबा एक कोशिकीय जीव है इसीलिए इसमें साधारण शरीर का एक डिजाइन होता है। अमीबा की कुछ विशेषता इस प्रकार है, ये पादप, ये जो आप देख पा रहे हैं, है ना, ये पादप होते हैं जिसको स्यूडोपोडिया बोलते हैं, है ना। ये जो देख पा रहे हैं, ये जो उंगली प्रकार का जो स्ट्रक्चर है ये अपना चेंज करता रहता है, इसीलिए हम लोग इसको शेपलेस बोलते हैं। जरूरी नहीं कि वो हर बार आपको इसी शेप में मिलेगा, इसी आकार इसी आकृति में मिलेगा। तो ये सूडोपोडिया के माध्यम से चलते हैं। कोशिका द्रव्य, इनके अंदर भी कोशिका है, देखो कोशिका है तो कोशिका वाली चीजें सारी पाई जाएगी। कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म प्लाज्मा झिल्ली के या तो अंदर या बाहर की ओर धकेलता है, ठीक है। मतलब इनका आकार या तो छोटा हो जाएगा या बड़ा हो जाएगा, किसके माध्यम से? कोशिका द्रव्य के माध्यम से, ठीक है। तो यहाँ पर कोशिका द्रव्य प्लाज्मा झिल्ली को या तो अंदर की ओर या फिर बाहर की ओर धकेलता है और अंगुलियों के समान तथ्य यहाँ पर अंगुलियों के समान स्ट्रक्चर्स यहाँ पर बना देता है। अमीबा में कई सारे स्यूडोपोडिया यानी कि पादप यहाँ पर हो सकते हैं, कई सारे कई हो सकते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं तो सात सात तो हमको इसी स्ट्रक्चर के अंदर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और इसके परिणाम स्वरूप इसके आकार में भारी परिवर्तन यहाँ पर हो सकता है, तीन से चार भी हो सकते हैं, है ना, ग्यारह बारह भी हो सकते हैं। जिस प्रकार से इसकी आकृति रहेगी, शेप यहाँ पर इसका ये हम लोग बोल सकते हैं चेंज होता रहेगा, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें क्या-क्या आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये हम लोग देख सकते हैं ये आपका एक्टोप्लाज्म हो गया, ये वाला स्ट्रक्चर, ये अंदर वाला एंडोप्लाज्म, ठीक है, जो पूरा मिलकर साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य मिलकर बनाता है। ये सूडोपोडिया हो गया जो इसके शेप को यहाँ पर परिवर्तित करते रहेंगे, अंगुली की आकृति के होते हैं, ठीक है। ये आपका हम लोग बोल सकते हैं न्यूक्लियस हो गया, केंद्रक यहाँ पर हो गया, ठीक है। जैसे कोशिका में पाए जाते हैं उसी प्रकार का इसका स्ट्रक्चर है, सेल मेम्ब्रेन इसकी कोशिका भित्ति हो गई। अमीबा की संरचना के तीन मुख्य पार्ट होते हैं, एक तो कोशिका द्रव्य जो इसके अंदर भरा हुआ है, प्लाज्मा झिल्ली, और दूसरा तीसरा जो होता है आपका केंद्रक होता है, ठीक है। कोशिका द्रव्य में दो परतें होती है, जिसको बाहरी वाली एक्टोप्लाज्म कहलाती है और अंदर वाली एंडोप्लाज्म यहाँ पर कहलाती है। जैसे ये बाहरी वाली आप देख रहे हैं ये एक्टो है और अंदर जो भरा हुआ एंडोप्लाज्म है। प्लाज्मा झिल्ली पतली और दोहरी परत झिल्ली के भीतर प्रोटीन और लिपिड अणुओं का समावेश होता है। इसमें क्या भरा हुआ है? प्रोटीन और लिपिड अणु भरे हुए हैं। केंद्रक केंद्रीय भाग होता है जो प्रजनन और अन्य महत्वपूर्ण कार्यों को नियंत्रित करता है। ये बड़ा और डिस्क यानी कि चकती के आकार का हो सकता है, ठीक है। हर एक का अपना अपना स्ट्रक्चर होगा, जैसे पैरामीशियम हो गया तो चप्पल के शेप का पाया जाएगा। ऐसे अपना तीनों जो होते हैं अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना, अपना अपना स्ट्रक्चर होता है। आज हमने अमीबा के बारे में पढ़ा है, नेक्स्ट जो सेशन आएंगे उसमें जो भी नाम होगा उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। बाकी साइंस की क्लासेस आपकी डिटेल में चल रही है, टॉपिक वाइज चल रही है, चैप्टर वाइज भी चल रही है और एमसीक्यू सेशंस भी चल रहे हैं, तो आप उन सेशंस को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आपके साइंस की 2000 क्वेश्चन की सीरीज भी है जो यूट्यूब पर अवेलेबल है, उसे भी आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो इन जनरल यदि हम लोग बात करें तो क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया था, अमीबा की क्या विशेषता होती है, तो अमीबा शेपलेस यहाँ पर होता है, इसका कोई फिक्स आकार यहाँ पर नहीं होता है। एक कोशिकीय जीव है, तीन मेन चीजें इसके अंदर होती है, कोशिका द्रव्य, साइटोप्लाज्म जिसमें एंडो एक्टोक्राइन दोनों आ जाएगा, प्लाज्मा झिल्ली होता है और केंद्रक यहाँ पर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर फोर को देखिएगा, उर्वरक किसानों को गेहूं, धान और मक्का जैसी फसलों को बढ़ाने में सहायता करता है। दैट मीन्स फर्टिलाइजर जो है, फार्मर्स जो होते हैं उनको कैसे असिस्ट कर सकते हैं, फर्टिलाइजर किस प्रकार से हेल्प करते हैं, ये फसलों की नंबर बढ़ाने में हेल्प करते हैं, मतलब ज़्यादा फसल का उत्पादन होगा, फसलों को पानी की मात्रा बढ़ाने में सहायता करते हैं, उसकी उपज बढ़ाने में सहायता करते हैं या फिर मिट्टी बढ़ाने में सहायता करते हैं। तो बेसिकली फर्टिलाइजर जो उर्वरक होते हैं उनका काम क्या होता है, मिट्टी की पैदावार को बढ़ाना, है ना। इन जनरल हम सभी जानते हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उपज बढ़ाने में ये हेल्प करते हैं। क्लियर है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर है। निम्नलिखित में से कौन फाइलम कोएलेंट्रेट का सदस्य यहाँ पर है, मतलब हमें वो सारा स्पीशीज जो जाती है उसके बारे में देखना पड़ेगा। पहले हम लोग यहाँ पर ऑप्शंस देख लेते हैं। Which of the following is a member of phylum coelenterate, तो इसका सदस्य सिंकोन हो सकता है, क्लियोना हो सकता है, वीनस फ्लावर बास्केट हो सकता है, है ना। यदि आप इसका डायग्राम देख पा रहे हैं तो इसका स्ट्रक्चर इस प्रकार का होता है, समुद्र में पाया जाने वाला हम लोग इसको बोल सकते हैं। और ऑप्शन नंबर डी हाइड्रा है। तो करेक्ट आंसर फाइलम कैटेगरी में यहाँ पर कौन आएगा, तो फाइलम कैटेगरी में यहाँ पर हाइड्रा आता है, ठीक है। तो अभी हम लोग सिर्फ इसके बारे में पढ़ लेते हैं कि इसको किस तरीके से कैटेगराइज किया जाता है, ठीक है। तो एक बार आप सबसे पहले डायग्राम देख लीजिए, फिर हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आती है वो जाति आती है, है ना। फिर एक ह्यूमन एग्जाम्पल्स हम लोग इसको समझेंगे। संघ जीव वैज्ञानिक वर्गीकरण की एक श्रेणी है और एक संघ में कई प्रकार के वर्ग यहाँ पर हो सकते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर वन बाय वन करके डिटेल पढ़ रहे हैं। सबसे पहले जाति आएगी, फिर वंश यहाँ पर आ जाएंगे, जिन्स यहाँ पर आ जाएंगे, फिर इसके बाद आती है फैमिली, इसके बाद आते हैं ऑर्डर, है ना। मतलब एक मनुष्य को या एक प्रजाति को, एक जीव को हम लोग इतने तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं। सबसे पहले जाति आएगी, इसके बाद आएगा वंश, इसके बाद आ जाएगा फैमिली, इसके बाद आ जाएगा ऑर्डर यानी कि गण, इसके बाद आ जाते हैं क्लास, इसके बाद आ जाते हैं संघ फाइलम, जिसका क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जिसमें हमने देखा था हाइड्रा इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, ठीक है। फिर आ जाता है पूरा एक किंगडम, है ना। फिर उसके बाद आ जाता है एक डोमेन, और डोमेन के बाद जस्ट लास्ट में आ जाएगा एक लाइफ, ठीक है। तो इसको आठ तरीके से हम लोग कैटेगराइज करते हैं। अब इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, हम लोग हमारे ही एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, मनुष्य के थ्रू हम लोग इसको समझेंगे कि अगर मुझे मनुष्य को इस कैटेगरी में डालना हुआ इन आठों कैटेगरी के अंदर, तो मैं कैसे इसको कंसिडर यहाँ पर कर सकती हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आ जाता है आपका मनुष्य, ठीक है। तो मानव एक जीव वैज्ञानिक जाति है, यहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, है ना। हर एक पॉइंट को ध्यान से देखना, सारे ही टॉपिक आपके क्लियर हो जाएंगे, आठों ही पॉइंट आपके क्लियर हो जाएंगे। मानव एक जीव वैज्ञानिक जाति है, है ना, जिसका वैज्ञानिक नाम होमो सेपियंस है, ठीक है। तो ये मनुष्य अपने आप में अकेला यहाँ पर कौन सी कैटेगरी में आ गया, एक स्पीशीज यहाँ पर हो गया, एक जाति यहाँ पर हो गई। उसके बाद हम लोग वंश की तरफ चलते हैं। तो होमो जो हमने नाम यहाँ पर लिया है होमो सेपियंस करके, तो होमो अपने आप में एक वंश है जिसमें मानव और मानव से मिलती हुई जितनी भी जातियां हैं वो सारी आ जाएगी। अब मानव और मानव से मिलती हुई जातियां कई सारी थी, लेकिन अभी सारी यहाँ पर विलुप्त हो चुकी है, जिसमें केवल ह्यूमन बचा हुआ है। मानव और मानव से मिलती हुई सारी प्रकार के जो वंशज हैं वो इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। तो अभी इसमें से केवल कौन बचा हुआ है, मानव बचा हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया पूरा वंश यहाँ पर, ठीक है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और कुल की बात यहाँ पर करते हैं, है ना। तो कुल में पूरा पूरा कुल यहाँ पर आ जाएगा, पूरा फैमिली यहाँ पर आ जाएगा, जिसको हम लोग मानव नुमा बोलते हैं और इंग्लिश में जिसको हम लोग होमोनिडाए बोलते हैं, ठीक है। तो होमोनिडाए जिसे हिंदी में मानव नुमा कहा जाता है, एक प्रकार का जीव वैज्ञानिक कुल है जिसमें मनुष्य आ जाएंगे, चिंपांजी आ जाएंगे, गोरिल्ला आ जाएंगे, औरंग उटान जैसे सभी बड़े आकार के वानर वंशज जो है, क्योंकि मनुष्य जो है वो भी इसी वंशज से है, ठीक है। तो यहाँ पर होमोनिडाए के अंदर मनुष्य और मनुष्य से मिलते हुए जितने भी बड़े वानर वंश हैं वो सारे आ जाएंगे, ठीक है। तो जाति आपका क्लियर हो गया, मनुष्य और मनुष्य से मिलती हुई सारी जाति वंश में आ जाती है। वंश के अलावा मनुष्य और मनुष्य के समान ही वानर वंश की सारी प्रजाति होमोनिडाए के अंदर आ जाती है, जो मिलकर एक कुल, एक फैमिली को यहाँ पर बनाती है, ठीक है। तो आपकी फैमिली में गोरिल्ला भी आ जाएगा, मनुष्य, चिंपांजी, ऑर्गन उटान, ये सारे वानर वंशज जो है हमारी फैमिली है, ह्यूमन फैमिली है, ठीक है। इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं, फोर्थ नंबर पर हम लोग चल रहे हैं, जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं गण की, है ना। प्राइमेट की बात हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं, जिसको हिंदी में नर वानर भी कहा जाता है। एक प्रकार का जीव वैज्ञानिक गण है जिसमें मानव और सारे मानव नुमा कपि के अलावा जो भी हमारी फैमिली में थे, इसके अलावा सभी प्रकार के बंदर, लीमर, तारसियर जैसे सदस्य वाले कुल आ जाएंगे, ठीक है। तो ये सारे किस में आ गए, ये सारे के सारे आ गए ऑर्डर्स के अंदर, ठीक है। तो एक बार चारों को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जाति की बात करें जिसमें मनुष्य आ जाएगा। वंश में मनुष्य और मनुष्य से मिलते जुलते जितने भी प्रकार के हैं वो सारे के सारे वंश के अंदर आ जाएंगे। उसके बाद फैमिली में मनुष्य जाति के अलावा गोरिल्ला जो वानर वंशज है वो सारे के सारे फैमिली में आ जाते हैं, जिसको होमोनिडाए बोला जाता है। उसके बाद आ जाता है प्राइमेट में, जिसमें सारा कुल तो आ ही गया है, उसके अलावा बंदर, लीमर, तारसियर, ये सारे के सारे इसके अंदर इंक्लूड हो जाएंगे। किसके अंदर? ऑर्डर के अंदर, ठीक है, गण के अंदर जिसको हम लोग बोल रहे हैं। अब हम लोग बात करेंगे वर्ग की, क्लासेस की, ठीक है। तो अब वर्ग में कौन आ जाएंगे? स्तनधारी जो हैं, जो मैमल्स होते हैं, एक जीव वैज्ञानिक वर्ग है जिसमें स्तनधारी जानवरों वाले सभी गण आ जाते हैं। अब स्तनधारी में मनुष्य, भेड़िए, वेल, चूहे, घोड़े, डॉग, सारे के सारे स्तनधारी होते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे इस क्लास के अंदर आ गए। इसके बाद हम लोग इसको कैटेगराइज कर सकते हैं संघ के रूप में, फाइलम के रूप में। तो कॉर्डेटा है, जिसे हिंदी में रज्जु की भी कहा जाता है, एक प्रकार का जीव वैज्ञानिक संघ है। इसमें वे सभी वर्ग आ जाते हैं जिनके पास रीढ़ की हड्डी होती है। इसमें मनुष्य, गिरगिट, मेंढक, मछली, जिस जिसके भी पास रीढ़ की हड्डी होगी वो सारे के सारे इस संघ के अंदर, फाइलम कैटेगरी के अंदर कंसीडर यहाँ पर किए जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आ जाता है जगत की अगर मैं बात करूं, किंगडम की बात करूं, तो एनिमेलिया, जिसे हिंदी में जंतु कहा जाता है, एक जीव वैज्ञानिक जगत है जिसमें सभी जंतुओं वाले संघ आ जाते हैं, लेकिन पौधे इसके अंदर नहीं आते। प्लांट्स को छोड़कर सारे जीव इसके अंदर आ जाएंगे। मनुष्य, मकड़ी, ऑक्टोपस वगैरह सभी प्राणी जो है वो इस जंतु किंगडम या जगत किंगडम के अंदर यहाँ पर सम्मिलित करे जाएंगे और इन सबसे मिलकर डोमेन बनेगा और एट द लास्ट लाइफ, ठीक है। तो इस तरीके से इसको कैटेगराइज किया जाएगा। हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था हाइड्रा किस में आता है, तो हाइड्रा हमारी किंग फाइलम के अंदर आता है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? संघ फाइलम यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, यही पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन फाइलम कॉइलेंट्रेट की श्रेणी के अंदर आता है, तो हाइड्रा हमारा करेक्ट आंसर था, ऑप्शन नंबर डी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एव्स क्या होते हैं? एव्स सबसे पहले तो पक्षी को इस कैटेगरी के अंदर रखा जाता है, जितने भी बर्ड्स होते हैं वो एव्स कैटेगरी के अंदर आते हैं। दैट मीन्स जो जिसकी आगे की जो जनरेशन है अंडों के द्वारा विकसित होती है। तो बर्ड्स का जो आगे का जनरेशन है वो अंडों के द्वारा, बच्चों का जो जन्म होता है वो अंडों के द्वारा, एग्स के द्वारा होता है। तो हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं एव्स क्या होते हैं, एक प्रकार से अंडाकार जीव होते हैं। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। एव्स क्या है? अंडाकार है, ठीक है, अंडाकार जीव जिसमें सारे के सारे बर्ड्स आ जाते हैं, सारे के सारे पक्षी आ जाते हैं। क्लियर है? देखो आप इसके बारे में डिटेल भी देख सकते हैं। एव्स पशु साम्राज्य के फाइलम कॉर्डेटा से संबंधित है। इनकी लगभग 9000 प्रजातियां हैं। एव्स उड़ने के लिए अनुकूलित होते हैं और सभी पक्षी जो है एव्स वर्ग के अंदर यहाँ पर कंसीडर किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन काफी इजी है। नेत्र दोष मायोपिया का दूसरा नाम क्या है? Name the other name of eye effect, eye defect myopia. Myopia के अलावा इसका एक नाम और क्या है? सबसे पहले मायोपिया होता क्या है, है ना, जिसको हम लोग हिंदी में निकट दृष्टि दोष बोलते हैं, है ना। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, जिसमें व्यक्ति को पास का तो बिल्कुल साफ दिखाई देता है लेकिन उसको दूर का नहीं दिखाई देता है। इसी को हम लोग यहाँ पर क्या बोलते हैं? निकट दृष्टि दोष यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है। दो चीजें होती है, एक निकट दृष्टि दोष होता है, दूर दृष्टि दोष होता है। निकट दृष्टि दोष में आप पास का तो बिल्कुल साफ देख सकते हो लेकिन आपको दूर का नहीं दिखाई देगा या बहुत कम दिखाई देता है या बहुत ब्लर दिखाई देता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर वन हो गया। और इसका जस्ट अपोजिट होता है दूरदृष्टि दोष, जिसमें आप दूर का साफ देख सकते हो लेकिन आपको पास का नहीं दिखाई देगा।
क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट को देखिएगा। Is a dye found in a lipstick. Lipstick में कौन सा डाई पाया जाता है? लिपस्टिक या जितने भी सौंदर्य प्रसाधन या मेकअप के जितने भी सामान होते हैं, है ना, उसमें एक डाई यूज की जाती है, उस डाई का नाम क्या है? स्ट्रॉन्शियम 90 है, कैरेमाइन है, आयोडीन 123 है, कोबाल्ट 60 है। तो इसमें कैरेमाइन का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है, है ना। बेसिकली कलर के लिए जो है, है ना, रंग रंगीन करने के लिए हम लोग बोल सकते हैं, इसका प्रयोग यहाँ पर करते हैं। तो लिपस्टिक में या जितने भी सौंदर्य प्रसाधन, आई ब्लश हो गया, है ना, जो भी हमारे प्रसाधन, सौंदर्य प्रसाधन के जो सामान आते हैं, उसमें कैरामाइन का यूज यहाँ पर किया जाता है। ठीक है, तो कैरामाइन आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। इसको हिंदी में कोचिकोमाइन भी बोला जाता है, but caramine is sufficient, English में आपको कैरामाइन ही दिखेगा। ठीक है, तो बी आंसर आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा और हिंदी में कोचिकोमाइन इसको बोलते हैं। ओके, ध्यान रखना इस वाली चीज को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। एक एडिटिव है जिसका उपयोग स्टेबलाइजर के रूप में और प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों में मजबूती जोड़ने के लिए किया जाता है। Is an additive used as a stabiliser add to add firmness to processes foods, मतलब खाने के अंदर मजबूती देने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है एडिटिव के रूप में, मतलब किसको अलग से फूड के अंदर मिलाया जाता है। बेंजोइक एसिड को, अमोनियम सल्फेट को, कैल्शियम सल्फेट को या एजोडो कार्बोमेनाइट को। तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। तो बेसिकली आपने देखा होगा कि जितने भी जैम वगैरह होते हैं या फिर आइसक्रीम वगैरह भी आप ले लो, तो उसका आकार उसी के उसी प्रकार का रहे जिस समय उसको डिज़ाइन किया गया है, है ना, मतलब उसका आकार, उसका शेप यहाँ पर चेंज ना हो, तो इसके लिए एक स्टेबलाइजर यहाँ पर जोड़ा जाता है, है ना, तो फूड के अंदर डाला जाता है एडिटिव के रूप में। तो किसका प्रयोग किया जाता है? कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है, जो फूड को मजबूती देता है। दैट मीन्स उसका शेप वगैरह चेंज यहाँ पर नहीं होगा। जैसे जेम आपने देखा है तो वो गाढ़ा होता है, ठीक है, तो अगर मान लो बहुत समय तक वो पड़ा रहा, उसकी शेल्फ लाइफ मान लो तीन महीने की है, तीन महीने तक आप उसको यूज कर सकते हैं, है ना। तो फिर क्या होगा कि जैसे कि उसके बाद अगर हम लोग बोलते हैं कि आपने एक साल तक रख लिया तो उसका शेप यहाँ पर चेंज हो जाएगा, वो लिक्विड में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है, जैसा उसका गाढ़ापन था तो वो पानी जैसा हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए कि वो जितना समय उसके लिए रखा गया है, जितनी उसकी शेल्फ लाइफ है, उस समय तक वो सुरक्षित रहे, तो उसके लिए एडिटिव के रूप में कई सारे एलिमेंट्स होते हैं, कई सारी चीज़ें होती हैं जो हम लोग जोड़ सकते हैं। अभी हमारे सामने चार ऑप्शन रखे गए हैं जिसमें से हम लोग कैल्शियम सल्फेट को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे कई सारे स्टेबलाइजर्स होते हैं जो फूड के अंदर ऐड किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर टेन को देखिएगा। पीटर हैनलेन को किसके आविष्कार के रूप में जाना जाता है? पीटर हैनलेन जो है ये किसके आविष्कारक यहाँ पर माने जाते हैं? तो ये माने जाते हैं घड़ी के आविष्कारक, ठीक है। एक बार आप ये डायग्राम देख सकते हैं, ये पीटर हैनलैंड है और इन्होंने घड़ी का आविष्कार किया था। इनके द्वारा इस प्रकार की घड़ी यहाँ पर बनाई गई थी जिसमें आई थिंक आपको कोई भी नंबर वगैरह नहीं दिखाई दे रहे थे। सन पंद्रह सौ में घड़ी का आविष्कार कर दिया जा चुका था, ठीक है। तो ये घड़ी के आविष्कारक के रूप में जाने जाते हैं। इनका नाम क्या है? पीटर हैनलेन है। ओके, क्लियर है। और ये सबसे पहली घड़ी जो इनके द्वारा बनाई गई थी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 को देखिए, बॉस बुबलिस क्या है, ये किसकी एक प्रजाति है? तो आपसे मोस्टली क्वेश्चन इस प्रकार के भी पूछे जाते हैं। बॉस बुबलिस भैंस की प्रजाति है, बफेलो की, बी की हो सकती है, शीप की हो सकती है, या फिर यहाँ पर हैन मुर्गी की यहाँ पर हो सकती है। तो बॉस बफेलोस जो है एक प्रकार से बफेलो भैंस की प्रजाति होती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। जो इन जनरल हम हमने अपने गाँव वगैरह में आसपास जो देखिए इन जनरल जो कैटेगरी होती है बॉस बुबलिस ही होती है और ये भैंस की एक कॉमन प्रजाति है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन हमारी त्वचा और आंखों के लिए स्वस्थकारी होता है? तो हमें विटामिन के बारे में सारी डिटेल पता है। तो विटामिन जो स्किन और आई को हेल्दी रखने के लिए इंपॉर्टेंट है वो होता है हमारा विटामिन ए। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखिएगा, भारी व्यायाम के बाद हमारी मांसपेशियों में ऐंठन क्यों आ जाती है? मतलब बहुत ही ज़्यादा हमने एक्सरसाइज कर लिए, हैवी एक्सरसाइज कर लिए, तो उसके बाद हमारे मसल्स में क्रैम्प्स क्यों आ जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? ठीक है, तो चार ऑप्शन आपके सामने है। लैक्टिक एसिड पूर्ण विघटित, हमारी बॉडी में जो लैक्टिक एसिड बनता है वो कंप्लीटली विघटित हो जाता है। लैक्टिक एसिड इकट्ठा हो जाता है, उसका संचय एक्यूमुलेट यहाँ पर हो जाता है। मांसपेशियों को ऑक्सीजन की अतिरिक्त आपूर्ति यहाँ पर हो जाती है, जिसकी वजह से ऐंठन यहाँ पर, क्रैम्प्स यहाँ पर आ जाते हैं, या सी ओ टू का संचय यहाँ पर हो जाता है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लैक्टिक एसिड का संचय हो जाता है, एक्यूमुलेशन ऑफ लैक्टिक एसिड। जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं तो हमारी बॉडी में लैक्टिक एसिड बनता है, तो वो जब बहुत अधिक मात्रा में बन जाता है, जिसकी वजह से बॉडी के अंदर ऐंठन आ जाती है या क्रैम्प्स आ जाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिएगा, आप चाहें तो उसका डिटेल भी देख सकते हैं। ग्लूकोज के अवायवीय विघटन के दौरान लैक्टिक एसिड के संचय के कारण मांसपेशियों में ऐंठन आ जाती है। यह आमतौर पर तब होता है क्योंकि भारी मांसपेशियां व्यायाम के दौरान शरीर को ऊर्जा की त्वरित आपूर्ति की आवश्यकता होती है। जब बहुत ही ज़्यादा एक्सरसाइज हम लोग कर रहे हैं, बहुत अधिक मात्रा में कर रहे हैं, और हमारे शरीर को जितना ज़्यादा आप एक्सरसाइज या जितना ज़्यादा आप वर्क यहाँ पर करेंगे उतनी ही ज़्यादा मात्रा में आपके शरीर को एनर्जी चाहिए होगी। तो एकदम से इतनी सारी एनर्जी नहीं हो पाने के कारण, कलेक्ट नहीं हो पाने के कारण बॉडी में क्रैम्प्स आ जाते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपकी स्क्रीन पर है। यदि वी ए, वी डब्ल्यू और वी एस क्रमशः वायु, जल और इस्पात में ध्वनि की गति है, तो बेसिकली ये क्वेश्चन किसका है? स्पीड ऑफ साउंड का है। तो स्पीड ऑफ साउंड को लेकर हम लोग हमेशा एक टेबल के बारे में डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया है। स्पीड ऑफ साउंड, यदि वी ए मतलब यहाँ पर जो है स्पीड के बारे में बात हो रही है, ठीक है, the V A, V W and V S respectively are the speed of sound in a air, water and steel. तो ए यहाँ पर किसके लिए बोल रहा है? स्पीड किसकी? एयर की। डब्ल्यू किसके लिए हो गया? वाटर के लिए हो गया। और एस फॉर यहाँ पर किसका हो गया हमारा? स्टील के लिए, इस्पात के लिए हो गया। आपको बताना है कि ध्वनि की गति है, तो ये क्रम आपको अरेंज करना है, है ना। चार ऑप्शन में एक बार इधर लिख रही हूँ ताकि थोड़ा सा विजिबिलिटी अच्छी हो जाए।
सबसे पहला है V A, V W, V S. Second number का ऑप्शन है आपके सामने V S, V W and V A. Third है आपका वी डब्ल्यू, वी एस और वी ए। ऑप्शन को देखकर आपको असेंडिंग और डिसेंडिंग, बढ़ते क्रम और घटते क्रम में जमाना है, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा कुछ दे नहीं रखा है, है ना। तो इस साइन को देखकर आपको अरेंज करना पड़ेगा। ठीक है, अब चारों विजिबल है। अब हमको क्या बताना है, यहाँ पर ध्वनि की गति बतानी है। तो देखो जो यहाँ पर साइन लगा हुआ है, मतलब जो यहाँ पर ओपन की साइड होता है, यदि आपको ये समझ में आ रहा है तो ये वाली जो चीज़ होती है मतलब ये बड़ा हुआ है, है ना। अगर आप इसको इन जनरल देखें तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है आपको, है ना। तो आप इसको अरेंज करिए कि सबसे पहले जो है स्पीड ऑफ साउंड किस में सबसे ज़्यादा होगी, किस में सबसे कम होगी। ठीक है, चलिए तो हम लोग स्टार्ट करें। देखो ये बोल रहा है एयर के बारे में, सबसे पहला वाला ऑप्शन बोल रहा है एयर, वाटर एंड स्टील। तो अगर ध्वनि की गति सबसे ज्यादा एयर, वाटर और स्टील में सबसे ज्यादा किसके अंदर होती है, स्टील के अंदर होती है। ठीक है, तो स्टील की साइड ओपन होना चाहिए, मतलब इसका मतलब क्या हो रहा है कि इसमें सबसे ज्यादा है। ठीक है, जिस साइड ये ओपन होता है दैट मीन्स सबसे ज्यादा वो होगा। ठीक है, तो अभी हमसे गति के बारे में पूछा है, वेलोसिटी के बारे में पूछा है, तो स्टील में सबसे ज्यादा होती है, उससे कम किसके अंदर होगी और उससे कम किसके अंदर होगी, आपको ऐसे यहाँ पर अरेंज करना पड़ेगा। ठीक है, तो आप एक बार से अरेंज करिए, कैसे आप यहाँ पर अरेंज करेंगे। ये हिंदी इंग्लिश दोनों में ऑप्शन दे रखे हैं, इसीलिए आपको ये आठ बार दिखाई देंगे, ये रियल ऑप्शन है इसके। ठीक है, आप चाहें तो इसको टेबल फॉर्मेट में भी देख सकते हैं जिसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। जैसे यहाँ पर दे रखा है मीडियम, गैसेस, लिक्विड और सॉलिड। गैसेस में आप एयर ले सकते हैं, जस्ट एन एग्जांपल। लिक्विड में आप वाटर ले सकते हैं और सॉलिड में आप आयरन या स्टील यहाँ पर ले सकते हैं। तो गैसेस में यदि मैं बात करूँ एयर के अंदर, तो हवा के अंदर जो इसकी स्पीड होती है साउंड की 330 मीटर प्रति सेकेंड या 335 मीटर प्रति सेकेंड के आसपास होती है, इसीलिए इसने लिखा है अप्रोक्सीमेट वैल्यू। लिक्विड के अंदर 1500 मीटर प्रति सेकंड होती है और आयरन या स्टील के अंदर 5000 मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से जो है ध्वनि गति करती है। जैसे कि आपने कोई भी स्टील हो गया, स्टील की रॉड वगैरह हो गया, उसके ऊपर यहाँ पर चोट करी, उसके ऊपर यहाँ पर हथौड़ा वगैरह मारा, तो उसके अंदर ध्वनि जो गति करेगी 5000 मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से गति करेगी। आयरन के अंदर जैसे कि हमने क्वेश्चन भी देखा था साइंस में 2000 क्वेश्चन की सीरीज के अंदर कि रेल की पटरी पर जब ट्रेन आती है तो हमको दो आवाज़ें क्यों सुनाई देती है। एक तो ट्रेन की आवाज़ नॉर्मली हवा के माध्यम से आती है और दूसरा जो स्टील है, जो आयरन है, उसके अंदर भी जो है ध्वनि गति करती है, इसीलिए हमको दो बार आवाज सुनाई देती है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा गति किसके अंदर होगी? सॉलिड में हम लोग स्टील हमको ऑप्शन में दे रखा है, स्टील में सबसे ज्यादा गति, उससे कम वाटर के अंदर होती है और उससे कम फिर होती है गैसेस के अंदर। तो बस आपको इसको अरेंज ही करना था ऑप्शंस को देखकर। सबसे ज्यादा किसके अंदर होगी? स्टील के अंदर होगी, तो स्टील सबसे लास्ट में होना चाहिए, ये रहा स्टील। और किसमें दे रखा है? किसी में ही नहीं दे रखा है, मतलब आंसर आपका यही होगा स्टील में, फिर उससे कम वाटर में और उससे कम एयर के अंदर। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, वी ए है ना, V W and V S. So V A is less than V W, velocity of water, and velocity of water is less than velocity of steel. तो सबसे ज्यादा किसमें हो गई? स्टील में, फिर वाटर में और फिर एयर के अंदर हो गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अच्छा इसका एक टेबल और देखना चाहे तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कितनी स्पीड होती है। रबर के अंदर ये 60 मीटर पर सेकेंड से जाता है, एयर जिसका टेम्परेचर 40 होगा 355 मीटर, और इसीलिए अप्रोक्सीमेट बोला था क्योंकि हवा में भी टेम्परेचर अलग अलग होगा। 20 अगर टेम्परेचर है तो 343 मीटर प्रति सेकंड की स्पीड से जाएगा। लीड के अंदर बात करें तो 1210 मीटर पर सेकंड की स्पीड से जाएगा। गोल्ड के अंदर बात करें तो 3240, ग्लास के अंदर 4540, कॉपर के अंदर 4600 और एल्यूमिनियम जो सबसे मैक्स होगा 6320 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ध्वनि इसके अंदर गति करेगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 को देखिएगा। How many types of carbohydrates are there? Carbohydrate कितने प्रकार के होते हैं? 3, 5, 7, 10। तो कार्बोहाइड्रेट इन जनरली 3 प्रकार के होते हैं, है ना। मोनो, डाई और पॉली के बारे में आपने सुना होगा, तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। बेसिकली कार्बोहाइड्रेट को दो तरीके से कैटेगराइज किया जाता है, सिंपल कार्बोहाइड्रेट और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। तो ये तीन प्रकार के होते हैं। सिंपल में आपका मोनोसेकेराइड्स आ जाता है और डाइसेकेराइड्स आ जाता है, विजिबल है। तो सबसे पहले हम लोग सिंपल के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला आता है आपका मोनोसेकेराइड और दूसरा होता है डाइसेकेराइड। नाम से ही समझ में आ रहा है, मोनो यहाँ पर क्या होते हैं, सिंगल सेकेराइड्स होते हैं। सिंगल सेकेराइड्स में कौन कौन आ जाएंगे, फिर इसको भी तीन तरीके से कैटेगराइज किया हुआ है। फर्स्ट ग्लूकोज होगा, सेकंड फ्रक्टोज होगा और तीसरा होता है ग्लैक्टोज। ये सब होते हैं मोनोसेकेराइड जो सिंगल यूनिट यहाँ पर होते हैं। ठीक है, सिंगल यूनिट यहाँ पर होते हैं, मोनोसेकेराइड, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और ग्लैक्टोज होते हैं। अब मैं बात करूं डाइसेकेराइड की, तो डाइसेकेराइड के अंदर कौन आ जाएगा, जो दो मोनोसेकेराइड से मिलकर बने होते हैं। मोनोसेकेराइड की दो यूनिट से मिलकर बने होते हैं, उनको बोला जाता है डाइसेकेराइड, जिसमें माल्टोज आ जाएगा, लैक्टोज आ जाएगा और शुक्रोज आ जाएगा। ठीक है, ये हो गए डाइसेकेराइड, इनको सिंपल कार्बोहाइड्रेट बोला जाता है। फिर एक कैटेगरी और इसके अंदर आती है जिसको हम लोग कॉम्प्लेक्स कैटेगरी बोलते हैं, जिसमें आ जाते हैं पॉलीसेकेराइड्स। मतलब हम लोग बोल सकते हैं कि दो या दो से ज्यादा, यानी कि मोर देन 10 मोनोसेकेराइड्स मिलकर, मतलब ऐसे कई सारे मोनोसेकेराइड्स मिलकर किसको बनाते हैं, पॉलीसेकेराइड्स को बनाते हैं, जिसमें स्टार्च आपका आ जाएगा, फाइबर आपका आ जाएगा और ग्लाइकोजन आपका आ जाएगा। तो बेसिकली कार्बोहाइड्रेट सिंपल कॉम्प्लेक्स दो तरीके से कैटेगराइज किया जाता है, उसको तीन प्रकार माना जाता है, मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड्स। मोनो मतलब सिंगल यूनिट, डाई मतलब दो मोनो यूनिट और पॉली मतलब कई सारे मोनो मिलकर मोर देन टेन मोनोसेकेराइड्स मिलकर पॉलीसेकेराइड्स को यहाँ पर मनाते हैं। मोनोसेकेराइड्स तीन प्रकार के होते हैं, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और ग्लैक्टोज होते हैं। डाइसेकेराइड भी तीन प्रकार के होते हैं, माल्टोज, लैक्टोज और शुक्रोज होते हैं। और पॉलीसेकेराइड्स भी तीन प्रकार के होते हैं, स्टार्च होते हैं, फाइबर होते हैं और ग्लाइकोजन होते हैं। ओके, तो इस तरीके से 15 क्वेश्चन का एक सेट था जो कि आपके एग्जाम में पूछा गया था, वो हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। इसके आगे के सेशन में हम लोग नेक्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस यहाँ पर कंप्लीट करेंगे ताकि आपका साइंस भी अच्छा हो जाएगा और साथ ही आपके प्रीवियस ईयर पेपर भी सॉल्व हो जाएंगे। ओके, इसके अलावा साइंस की आपकी रेगुलर क्लासेस चल रही है, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप कोर्स के अंदर इनरोल करना चाहते हैं तो कोर्स भी आपका अवेलेबल है कंप्लीट साइंस का, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। और टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर अवेलेबल है अगर आपको कंप्लीट टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है। ओके, और इसके अलावा यदि कोई भी डाउट रह जाता है क्वेश्चन से रिलेटेड, वो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हैं। और कोई भी इंक्वायरी यदि आपको कोर्स से रिलेटेड करनी है तो ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं eight double seven zero eight zero three eight four zero पर। ओके, बाकी सारी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। ओके, सो आज के सेशन को यहीं ओवर करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.